हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं राशन कार्ड के दो नए बड़े अपडेट। दो नए अपडेट आए हैं, गवर्नमेंट ने कुछ फैसले लिए हैं। इस फैसले से लोगों में खुशी की लहर है, लोग खुश हो गए हैं इन फैसलों को सुनकर। वो दो बड़े कौन-कौन से अपडेट गवर्नमेंट ने किए हैं वो मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप KYC कर रहे हैं और आपका अंगूठा नहीं लग रहा है, आप राशन कार्ड की KYC करने जाते हैं, मशीन आपके अंगूठे को एक्सेप्ट नहीं करती है, मशीन एरर दे देती है, तो उससे रिलेटेड वीडियो आपको मेरे इसी यूट्यूब चैनल में मिल जाएगा। मैंने आपको वो ट्रिक बताया है जिससे आप अंगूठा लगाएंगे तो आपका अंगूठा एक बार में मशीन एक्सेप्ट कर लेगी। कुछ लोगों के कमेंट थे, सर मैं घर से बैठकर EKYC अपने मोबाइल से ओटीपी के द्वारा कर सकता हूं, तो बिल्कुल कर सकते हो। आप घर पर बैठकर EKYC अपने मोबाइल से ओटीपी के द्वारा कर सकते हो। उसका भी वीडियो आपको मेरे इसी यूट्यूब चैनल में मिल जाएगा। लेकिन आपको पता है मैं अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं करता हूं, कुछ वीडियो मैं प्राइवेसी लगाकर पोस्ट करता हूं, तो मेरे वो वीडियो वही लोग देख सकते हैं जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हो। यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि सरकार ने वो दो कौन-कौन से अपडेट किए हैं जिससे लोगों में खुशी की लहर है, जिससे लोगों का बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। तो सबसे पहली और सबसे बड़ी मैं आपको अपडेट बता देता हूं। सबसे पहले सरकार ने EKYC के लास्ट डेट को बढ़ा दिया है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप लोग, सरकार ने लास्ट डेट बढ़ा दी है। लास्ट डेट जो अभी तक सितंबर तक थी, 30 सितंबर तक EKYC करनी थी, अब वो 30 सितंबर से बढ़ाकर 31 दिसंबर तक कर दी गई है। 31 दिसंबर तक आप EKYC करा सकते हैं। ये मैं आपको दिखा रहा हूं, यहां पर देखिए साफ शब्दों में लिखा हुआ है, राशन कार्ड धारकों के लिए जरूरी खबर, EKYC की अंतिम तारीख में हुआ बदलाव। अब आप 31 दिसंबर तक अपने राशन कार्ड की EKYC करा सकते हैं। पहले इसकी आखिरी तारीख 30 सितंबर थी। EKYC ना कराने पर आपका राशन कार्ड निरस्त हो सकता है, इसलिए जल्द से जल्द अपने नजदीकी राशन की दुकान पर जाकर EKYC करा लें। जिला पूर्ति अधिकारी दीपक कुमार वारसे ने बताया कि 64% से अधिक EKYC के साथ श्रावस्ती जिला प्रदेश में चौथे स्थान पर है। मतलब अभी भी लाखों लोगों की EKYC नहीं हुई है। इसके लिए गवर्नमेंट ने यह फैसला लिया है कि आप ज्यादा से ज्यादा और जल्दी से जल्दी सभी लोग अपनी EKYC कंप्लीट करा लीजिए। और दूसरी जो नई अपडेट आई है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया है कि जो लोग बाहर काम करते हैं, घर से दूर रहकर काम करते हैं, घर आकर नहीं करा सकते हैं, वो लोग जहां पर रहते हैं वो वहीं पर अपनी KYC करा लें, उनको घर आने की जरूरत नहीं है। आप वहीं के नज़दीकी राशन के दुकान पर जाकर अपनी KYC कंप्लीट करा सकते हैं। KYC कराना जरूरी है, जरूरी नहीं है कि आप अपनी राशन की दुकान पर ही KYC कराएं। आप जहां रहते हैं वहीं किसी नज़दीकी राशन की दुकान पर जाकर भी आप KYC करा सकते हैं। तो ऐसे ही वीडियो मैं बनाता रहता हूं और टेक्निकल से रिलेटेड आप लोगों को जानकारी देता रहता हूं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए best of luck, good bye, धन्यवाद, जय हिंद।